सन 2006 में एक हमारे देश की टेलिफोन कंपनी थी जिसका नाम था एरसेल उसने अपनी कंपनी को बेच दिया मलेशिया की एक कंपनी थी माक्सिस उसके हाथो और ये सौदा था करीब चार हजार करोड रुपेगा अब जब से ये डील हुआ तब से आज तक यह डील जो है वो भैंकर विवाद का विशे बना रहा है विवाद के तिन-चार मुख्य विंदू है नमबर एक के किस परिस्थिती में भारतिय कंपनी ने विदेशियों को अपना शेयर बेचा ये पहला विवाद का विशे है अब उसके विस्तार में मैं इसलिए नहीं जाना चाहता हूँ कि उसकी जाँच कहीं और हो रही है दूसरा जो विवाद का विशे बना वह यह बना कि उस समय के नियम के अनुसार सरकारी नियम के अनुसार भारतिय कंपनी में विदेशी पूजी 74 परसेंट से जादा नहीं हो सकते हैं आज भी वही नियम है लेकिन जिस मलेशियन कंपनी ने मैक्सिस ने इसको खरीदा उसने मलेशिया के स्टॉक एक्शेंज में ये रिपोर्ट दिया घोशना की कि उसने 99.3% इसमें शेयर खरीदिया 99.3% कब कैसे खरीदा जबकि सीमा थी 74% और डॉक्यूमेंट्स हैं जो प्रूफ करती हैं कि उन्होंने इस प्रकार की घोशना बोर्से मलेशिया में की उसके बाद उन्होंने इसका जो एक्सेस था जो अधिक था उसको सस्ते दाम पर किसी भारतिय को दे दिया यह भी जाज का विशे है और सबसे जो इसमें एक बात सामने आई है और मैं मैडम आप जानती हैं कि मैं कई दिनों से इस सदन में इस विशे को उठाने के अनुमती मांगता रहा हूँ क्योंकि अखबारों में ये विशे चपता रहा मुझे अफसो से ये कहते हुए क्योंकि मैं मानता हूँ कि ये हमारी जो पार्लिमेंटरी परंपराय रही है संसद की परंपराय रही है उसका इसमें घोर उलंगन हुआ है कि हमें इजाजत नहीं मिली इस विशे को यहां उठाने के दिन लेकिन जब अख़बारों में ये ख़बर छपी तो वित्मंत्राले ने इसके बारे में एक प्रेस विज्यप्ती जारी करके अपनी सफाई पेश की विशे यह था कि फॉरेंड इंवेस्टमेंट प्रमोशन बोर्ड की स्विक्रती दो हजार छे में इस दील को मार्च के महीने में मिली या अक्टूबर के महीने में ये एक विवात का विशे है लेकिन सदन में ये विशे नहीं आया क्योंकि मुझे अनुमती नहीं मिली उठाने को और सदस्यों को अनुमती नहीं मिली और संसद जब चल रहा है तब अलग से वित्तमंत्राले इसके बारे में प्रेस्विज़्यप्ती जारी करके सफाई पेश कर रहा है जो वित्म अंत्राले ने सफाई पेश की है जो चत्थे रखे हैं उसको मीडिया ने चालेंज किया और कहा है वित्म अंत्राले गलत बयानी कर रहा है यह सही नहीं है कि यह अप्रूबल FIPB का मार्च में मिला यह FIPB का अप्रूबल 2006 के ऑक्टूबर महीने मिला और उन्होंने इसके बारे में जितने documents हैं उसको भी देश के सामने रखा है अब यह विवाद कि मार्च में मिला कि ऑक्टूबर में मिला यह गंभीर विवाद क्यों हो गया यह गंभीर विवाद यह इसलिए हो गया कि इसी बीच में उस समय के जो वित्तमंत्री थे उनके सु और मैं मानता हूं कि अभी अपने आप में महत्वपुर्ण नहीं है कि उनको शेर जो 5% दिया गया वो मार्च के पहले दिया गया या मार्च के बाद दिया गया ऑक्टूबर के पहले दिया गया मार्च और ऑक्टूबर के दर्म्यान में दिया गया नहीं दिया गया यह मैं responsibility के point दिए हमारी परंपराओं को ध्यान में रखते हुए क्या ये सही था कि इस प्रकार का deal हो जिसमें उस समय के मंत्री जो FIPB के chairman है जो approve करते हैं इन सौदों को उनके पुत्र इसमें 5% share ले लें यह conflict of interest और आप जानती हैं कि सदन में जब भी conflict of interest होता है तो सदसिकों खड़े होके कहना पड़ता है कि conflict of interest है और इसलिए हम इस पर विचार नहीं करेंगे और सरकार में एक परंपरा जिस परंपरा के नुसा अगर मंत्री महसूस करते हैं कि conflict of interest है तो वो अपने को रेक्यूस कर लेते हैं यानि कि उससे अलग कर लेते हैं कि हम इस विशह से या इस फाइल से डीन नहीं करेंगे यहाँ पर इस तरह की कोई बात नहीं हुई और वित मंत्री ने उस समय के चाहे मार्च में चाहे ऑक्टूबर में इस डीन को अपनी मंजूरी दी FIPB के चर्मन की हैसियत से तो मैं आपके माध्यम से यह कहना चाहता हूँ कि यह बहुत ही गंभीर विशह है और मैं चाहूंगा कि सदन के नेता वित मंत्री महोदे जो इस पूरे विशह से संबंदित हैं वो इसके बारे में अगर वित मंत्राले का और सरकार का पक्ष रखें तो बहतर होगा और फिर उसके बाद हम लोग इस निशकर्ष पर पहुंचेंगे सही हुआ गलत हुआ लेकिन मुझे लगता है कि प्राइम अफिस प्रथम गर्श्या जो कुछ हुआ वेक भैंकर घोटाला हुआ है इस देश में और सरकार को पूरी तरह से खुल तर सामने आना चाहिए और इस बात के उपर परदा नहीं डालना चाहिए यही मैं आप से लिए हुआ है